गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हो आप सब। मैं हूं वंदना और आज फिर से आपके लिए लेके आई हूं एक ऐसा face pack जिसको यूज़ करने के बाद आपको जो महंगे महंगे बाजार में फेशियल करवाते हो ना आप लोग, वो सब कुछ भी करवाने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि ये अपने आप में ही इतना ज़्यादा इफेक्टिव है कि आपको ये फेशियल करवाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। सिर्फ एक बार ही नहीं, आपको लाइफ में कभी भी फेशियल करवाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन शर्त है आपको थोड़े थोड़े दिनों के बाद ये face pack जो है अप्लाई करना पड़ेगा। अगर आपसे पॉसिबल होता है तो आप हफ्ते में एक बार इस face pack को ज़रूर यूज़ कीजिए। बहुत ज़्यादा महंगे प्रोडक्ट या फिर ऐसे किचन की आइटम जो कि हमारे पास इजीली अवेलेबल ना हो, वो मैं यहाँ पे कुछ भी यूज़ नहीं करने वाली हूँ। इवन बहुत सारी चीज़ें हम यूज़ ही नहीं करने वाले हैं, सिर्फ और सिर्फ एक चीज़ हम यूज़ करने वाले हैं, वो है ये कॉफ़ी पाउडर। एक रुपये का ये आता है और हमें दो कॉफ़ी इस तरह के शैशे की ज़रूरत पड़ेगी, तो दो आपको लेके आने हैं। और फिर करना क्या है, सिर्फ दो ही स्टेप आपको फॉलो करने हैं। सबसे पहला स्टेप है स्क्रबिंग का। तो फेस वॉश कर लिया है और मैंने फेस वॉश करने के बाद कुछ भी अप्लाई नहीं किया था। तो जैसा कि मैं पहले भी बोलती हूँ कि आपने चाहे फेस वॉश किया है या नहीं किया है, लेकिन आपको फेस की क्लींजिंग जो है ज़रूर करनी है। क्लींजिंग आप किसी भी तरह से कर सकते हो, चाहे से आप कच्चे रॉ मिल्क के साथ क्लींजिंग कीजिए, चाहे से आप गुलाब जल का इस्तेमाल कीजिए। तो आज मैं यहाँ पे इस्तेमाल करने वाली हूँ गुलाब जल, जो थोड़े बहुत डर्ट्स या फिर मेकअप अगर आपके पास आपने किया भी है तो वो सारा यहाँ पे हम अच्छी तरह से रिमूव हो जाता है। तो मैं ले रही हूँ ये कॉटन और अब अच्छी तरह से मैं अपने फेस को क्लीन कर लूँगी। तो अच्छी तरह से मैंने अपने फेस को क्लीन कर लिया है और अब चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ, जो कि है हमारा स्क्रबिंग का स्टेप। बहुत ज़्यादा आपको स्टेप्स फॉलो नहीं करने हैं जैसे फेशियल के हम करते हैं, बस ये स्क्रबिंग और पैक ही हम यहाँ पे यूज़ करेंगे। तो मैंने लिया है ये एक रुपये वाला ये ब्रू का कॉफ़ी का पैकेट है और इसे फिर हम कुछ इस तरह से ले लेंगे, अपने हाथ पे ही ले रहे हैं, कुछ एक्स्ट्रा में बाउल लेने की भी ज़रूरत आपको नहीं है, बस सिंपली अपने हाथ पे लीजिए। तभी तो बोल रही हूँ बहुत ही ज़्यादा इजी है, हर कोई इजीली कर सकता है और बहुत अच्छा ये इफेक्ट देता है। आपके जो महंगे महंगे फेशियल होते हैं, डायमंड फेशियल, गोल्ड फेशियल, उनकी तरह आपको इसका इफेक्ट देखने को मिलेगा। और अब इस कॉफ़ी पाउडर में आप अगर चाहें तो कोकोनट ऑयल डाल सकते हो या फिर आप बादाम ऑयल भी डाल सकते हो, जो भी आपको अच्छा लगे। तो मैं यहाँ पे बादाम ऑयल डाल रही हूँ, बादाम रोगन जिसे हम बोलते हैं वो। और बहुत ज़्यादा नहीं डालना है हमने, लगभग दो से तीन ड्रॉप्स ही हम यहाँ पे इसकी इस तरह से डालने वाले हैं। ये इसलिए क्योंकि आजकल सर्दियाँ हैं और सर्दियों में हमारी स्किन को मॉइस्चराइजिंग की बहुत ज़्यादा सख्त ज़रूरत होती है और यही रीज़न होता है अगर आप अच्छे से मॉइस्चराइज़र यूज़ नहीं करते हो ना अपने स्किन के लिए, तो इसी वजह से आपकी स्किन फिर थोड़ा ड्राई होने लगती है, फटती है और यही रीज़न होता है कि उसकी आपकी स्किन रेगुलर फिर काली होती जाती है। अगर आप चाहते हो कि आपकी स्किन पे नेचुरली निखार आए ना, तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये चीज़। तो ये थोड़ा सा मैंने ऑयल यहाँ पे यूज़ किया है और थोड़ा सा मैं इसमें ऐड कर रही हूँ ये एलोवेरा जेल।
आप चाहें तो खाली ऑयल की हेल्प से भी इसे मिक्सअप कर सकते हो, उसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो जैसे भी आपको सूटेबल लगे। और फिर आपको कुछ नहीं करना, इस तरह से लीजिए और अप्लाई कर लीजिए अपने फेस पे इसे अच्छी तरह से, इस तरह से अपने फिंगर टिप्स की हेल्प से आपने हल्के हाथों से मसाज करना है इसे। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है, फटी है, तो आप इसमें थोड़ा सा शुगर पाउडर भी यूज़ कर सकते हो। उसके थोड़े थोड़े से वेट्स आपको ना जब इस तरह से दाने दाने आपके फेस पे अच्छी तरह से जब आप स्क्रबिंग करोगे ना तो मूव करेंगे सर्कुलर मोशन में, तो आपका ब्लड सर्कुलेशन और भी ज़्यादा बढ़ेगा। और ऐसे भी कॉफ़ी भी एंटीऑक्सीडेंट का काम करती है, इससे भी हमारा स्किन का ब्लड सर्कुलेशन बहुत ही अच्छी तरह से बढ़ता है, इम्प्रूव होता है। और ये अगेन फिर हमारी स्किन को ग्लोई और चमकदार बनाने में, निखारने में बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है। तो मैंने यहाँ पे शुगर पाउडर रखा हुआ था तो उसको मैंने लिया है और हल्के हाथों से, क्योंकि मुझे ब्लैक हेड वाइट हेड की प्रॉब्लम रहती है इधर नोज़ एरिया पे, उसके लिए मैं ये यूज़ करी हूँ। और बहुत ही अच्छी तरह से फिर आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। अगर आप हल्के हाथों से बस आपको मसाज ही करना है, जब आप मसाज करोगे ना तभी आपको फिर पता चलता जाएगा कि नहीं बाकी इस तरह। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई होती जाती है तो आप बीच में फिर चाहे से एलोवेरा जेल लीजिए या फिर ये ऑयल की ड्रॉप्स अगर बहुत ज़्यादा ड्राई है तो आपके लिए सूटेबल, मैं तो यही कहूँगी कि यही ऑयल बहुत ज़्यादा सूटेबल रहेगा। और बादाम जो है हमारी स्किन को अगेन अगर आपको प्रॉब्लम है डार्क सर्कल की तो उसके लिए भी बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। तो आप लगभग दो मिनट के लिए आपने ये मसाज करनी है ताकि अच्छी तरह से आपकी डेड स्किन निकल जाए और आपके जो स्किन में ब्लड का सर्कुलेशन अच्छी तरह से बढ़े। जैसे आप मसाज करते हो ना तो उसी से ये इफेक्ट देखने को मिलता है। तो आप बार बार ऑयल और ये जो एलोवेरा जेल है इसकी हेल्प से, एलोवेरा जेल अगर आपके पास फ्रेश है अपने प्लांट का वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। और अगर आपके पास फ्रेश ना हो, जैसे कि मेरे पास नहीं है, तो आप इस तरह से जो ब्रांड मैं ले रही हूँ वो ज़रूरी नहीं है, जो भी आपके पास अवेलेबल हो आप वो वाला ब्रांड यूज़ कर सकते हो। तो इस तरह से आपको लगभग दो मिनट के लिए अच्छी तरह से मसाज करना है। तो इस तरह से लगभग दो मिनट हो चुके हैं मुझे मसाज करते हुए और बस इसके बाद अब मैं अपना चेहरा साफ़ कर लूँगी। तो चेहरा साफ़ करने के लिए आपको लेना है गुनगुना पानी, क्योंकि ऑयल हमने इसमें यूज़ किया है, और गुनगुने पानी से आप अपने चेहरे को धो सकते हो। तो आप अपने चेहरे को भी धो सकते हो और चाहें तो इस तरह से कॉटन ले लीजिए और गुनगुने पानी से फिर इस तरह से साफ़ कीजिए। और ये देखिए आपको ना फ़र्क अभी के अभी बिल्कुल साफ़ ही नज़र आएगा, जैसा कि अभी आप देख पा रहे हो।
मैं आगे से दिखाती हूँ, ये तिल है मेरे फेस पे और बाकी स्किन को देखिए आप, कितना ज़्यादा साफ चमकदार एकदम स्किन आपकी, डिफरेंस आपको देखने में नज़र आ रहा होगा। तो इस तरह से मैंने अपना फेस सारा पोंछ लिया है और अब हम टॉवल की हेल्प से इसे ड्राई कर लेंगे। स्क्रबिंग के बाद ही आपको अपने चेहरे में इफेक्ट बिल्कुल साफ नज़र आ रहा होगा। इतनी ज़्यादा सॉफ्ट हो गई है मेरी स्किन इस टाइम पे, और जो ब्लैक एंड वाइट हेड हमें मतलब अगर हाथ लगाते हैं ना तो साफ ही पता चल जाता है। यहाँ पर भी नोजी एरिया भी एकदम बिल्कुल सॉफ्ट हो गया है। तो अभी आप सोच रहे होंगे कि अब तो पैक लगाने की भी कोई ज़रूरत नहीं है, बस एकदम क्लियर हो गया हमारा फेस। तो नहीं, हमें अभी पैक भी लगाना है और पैक लगाने के लिए अभी मैं ये ले रही हूँ दही। लगभग एक बड़ा चम्मच मैंने दही का लिया है और इसमें अगेन हम ये कॉफ़ी पाउडर ही ऐड करने वाले हैं, एक रुपये का, बस एक ही पैकेट हमने ऐड करना है। तो इसे भी मैं इसमें ऐड कर दूंगी। दही जो है हमारे स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होती है, क्योंकि आपको पता ही है कि दही में जो है कैल्शियम प्रचुर मात्रा में मिलती पाई जाती है और दही में बहुत सारी ऐसी एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं जो कि हमारी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी मानी गई हैं। तो इस दही को आप ज़रूर यूज़ कीजिए। और ये देखिए अभी मैंने इसमें ये कॉफ़ी पाउडर ऐड कर लिया है और कॉफ़ी पाउडर ऐड करने के बाद ना ये तो मैं बोलती हूँ कि सोने पे सुहागे वाला काम हो गया और बहुत ही अच्छा ये पैक हमारा अपने आप में बन के रेडी हो चुका है। बहुत कुछ हमें इसमें कुछ भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, बस आपने ये खाली दही लिया है और इसमें ये कॉफ़ी का पैकेट डाला है। अच्छी तरह से हम मिला लेंगे। अगर आप आपके पास आपने दही ज़्यादा ले ली है तो आप दो इसमें कॉफ़ी पाउडर का इस्तेमाल कीजिएगा। तो मुझे भी ऐसा ही लग रहा है कि ये थोड़ी सी ज़्यादा हो गई है, तो मैं एक और इसमें कॉफ़ी का पाउडर, मैंने ये बहुत सारे एक एक रुपए वाले पाउचेज़ लेके रखे हैं क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा हैबिचुअल हो चुकी हूँ इस कॉफ़ी को अपने फेस पे लगाने के लिए। और मैं आपको सही बात बता रही हूँ, रियलिटी बता रही हूँ कि मुझे ना इससे ज़्यादा बेटर और कुछ भी नहीं लगता। तो जब मैं कोई फेशियल भी इवन अगर महीने भर के बाद करती हूँ तो तब भी मैं उसमें कॉफ़ी का यूज़ ज़रूर से ज़रूर करती हूँ। आप मेरे पुराने वीडियोस देखिएगा, वहाँ पे भी मैं कॉफ़ी का बहुत ज़्यादा यूज़ करती हूँ और बहुत ज़्यादा अच्छी है ये हमारी स्किन के लिए। तो अभी मैं एक और पैकेट इसमें ऐड कर दिया है और अच्छी तरह से इसे भी मिक्स कर लूँगी। तो मैं आपको दिखा देती हूँ कि किस तरह का आपका ये जो पैक है बन के रेडी होना चाहिए। ये देखिए इस तरह से। तो पैक अब हमारा रेडी है और मैं इसे फिंगर की हेल्प से ही अपने फेस पे लगा रही हूँ इस तरह से। आप चाहें तो ब्रश का भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो पैक मैंने ये अच्छी तरह से फेस पे अप्लाई कर लिया है और मैं अभी इसको सूखने का वेट नहीं करने देने वाली हूँ। मतलब कि मैंने अभी देखिए अपने फिंगर टिप पे थोड़ा सा ही ले लिया है और अच्छी तरह से मसाज करूँगी इससे।
अगर आप इसी तरह से सूखने देते हो ना, उसके कंपैरिजन में अगर आप इस तरीके से मसाज करते हुए अपना पैक को थोड़ी देर के लिए फिर रखते हो ना, तो उसका आपको दो गुना इफेक्ट देखने को मिलता है। तो मसाज आपके फेस के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होती है। तो मैं तो यही प्रेफर करती हूँ कि अगर कोई भी पैक आप लगा रहे हो ना, थोड़ी सी देर अपनी फिंगर टिप्स की हेल्प से उसे थोड़ी सी देर मसाज ज़रूर कीजिए। तो अगर आपको और लेना हो तो आप और भी लीजिए और इस तरह से आप मसाज कीजिए थोड़ी सी देर। तो जितनी भी ये कैल्शियम की गुडनेस है और साथ ही कॉफ़ी की, ये दोनों आपके फेस पे जाएगी और बहुत ही ज़्यादा अच्छा इफेक्ट आपको देखने को मिलेगा। और हफ्ते में एक बार आप ज़रूर ये वाले काम किया कीजिए। जैसे अगर आप वर्किंग वुमेन हो तो संडे के दिन थोड़ा सा टाइम यार अपने लिए भी निकालना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है, तभी हमारी स्किन जो है सालों साल चलती है। मतलब कि आपको एंटी एजिंग की प्रॉब्लम नहीं होगी क्यों, और दही हमारी बहुत ज़्यादा अच्छी मानी जाती है अगर आपकी फेस पे झुर्रियाँ पड़ने लगी हैं। तो दो मिनट मुझे हो गए हैं इस मसाज को करते हुए। और अगर आप चाहें तो इसे सूखने के लिए भी छोड़ सकते हो, सूखने के बाद भी अपना फेस वॉश कर सकते हो। और अगर आपने इतना भी नहीं करना है तब भी आपके लिए काफ़ी है। तो बस आप फिर से गुनगुने पानी से इसे निकाल लीजिए, क्योंकि हमारे यहाँ पे बहुत ज़्यादा ठंड हो चुकी है। आप ठंडे पानी से भी अपना फेस वॉश कर सकते हो। तो ठंडे पानी से ना मतलब हाथ लगाना भी बहुत मुश्किल हो जाता है, इसलिए फिर मैं इसी तरह का पानी यूज़ कर रही हूँ। तो इस तरह से आपने फिर अपना चेहरा चाहे से आप इस तरीके से निकालिए या फिर अपना फेस अच्छी तरह से वॉश कर लीजिए। मैं तो आपको दिखाने के लिए ये चीज़ कर रही हूँ ताकि आप फ़र्क जो है महसूस कर सकें कि वाकई ये चीज़ काम कर रही है। तो अभी चेहरे को मैंने पोंछ लिया है और अब टॉवल की हेल्प से अच्छी तरह से इसे मैं सुखा लेती हूँ। और ये देखिए आप ना कि एकदम आपको अभी आपकी स्किन एकदम चमकदार ग्लोई नज़र आ रही होगी। तो इसी तरह से ये जो आपकी कॉफ़ी है ना काम करती है, और ये जो हमने कर्ड के साथ इसको मिलाया तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा इफेक्ट आपको देखने को मिलता है। हफ्ते में एक बार ज़रूर कीजिएगा और रिजल्ट जब आपको अच्छे मिलेंगे ना तो मुझे भी शेयर कीजिएगा। इंस्टाग्राम की आईडी मैं आपकी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी लिंक उसका, तो आप वहाँ पर भी मुझे फॉलो कर सकते हो। और अगर आपके कोई भी क्वेश्चन हो तो वहाँ पर आप मैसेज करके मुझसे पूछ भी सकते हो। यहाँ पर थोड़ा सा टिपिकल रहता है क्वेश्चन का रिप्लाई करना, तो आप वहाँ पे इजीली मुझसे पूछ सकते हो। तो वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में किसी और अच्छी सी रेमेडी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।